हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Cooking with Meenaxi में। आज मैं लेकर आई हूँ mewapaag बनाने की रेसिपी। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन mewapaag का मंदिरों में और घरों में भोग लगाया जाता है, यानी कि प्रसाद चढ़ाया जाता है, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स ये रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी mewapaag की रेसिपी। तो सबसे पहले एक कढ़ाई को गर्म करें और उसमें हम डालेंगे ये मखाने। अब मखानों को हमें धीमी आंच पर एक से दो मिनट के लिए इसी तरह चलाते हुए रोस्ट कर लेना है। मखानों को रोस्ट करने से क्या होगा ना कि जब हम इन्हें हम दरदरा पीसेंगे ना तो ये आसानी से पिस जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मखाने हमारे रोस्ट हो चुके हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट प्रोसेस में। तो सबसे पहले आधा कटोरी कटे हुए बादाम डालेंगे। इन्हें मैंने पहले से चॉप करके रख लिया था। इसी तरह आधा कटोरी कटे हुए काजू डालेंगे, साथ ही आधा कटोरी कटे हुए पिस्ता डालेंगे। इन्हें भी मैंने पहले से चॉप करके रख लिया था। आधा कटोरी खसखस डालेंगे।
इन सभी को हम इस तरह चलाते हुए सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, ज़्यादा देर के लिए रोस्ट नहीं करना है। mewapaag बनाने के लिए मैंने इन सभी को एक ही मेज़र से लिया है। आज का ये जो mewapaag है इसमें हमने घी का यूज़ नहीं किया है, ये बिना घी के ही हम बनाएंगे।
मेवा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच खड़ा धनिया लिया है और इसे भी एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट करें। तो देखिए इसका भी कलर चेंज हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। खड़े धनिया को भी हमें दरदरा ही रखना है, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे।
अगर आप धनिया की पंजीरी अलग से ना बना पाएँ तो आप इस तरह से भी धनिया को mewapaag में मिला दें
और इस तरह से धनिया का प्रसाद भी भगवान को चढ़ जाएगा और mewapaag में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब जो मखाने हमने रोस्ट करके रखे हुए थे ना, इन्हें हमें मिक्सी के जार में डालकर थोड़ा दरदरा पीसना है। इसके लिए मैंने इन्हें थोड़ा सा हल्का हल्का सा पहले से कट करके रख लिया है। मखाने जो हैं ये पूरे खड़े खड़े पिसते नहीं हैं, इसलिए मैंने इन्हें थोड़ा सा कट करके रख लिया था ताकि ये आसानी से पिस जाएं। देखिए इस तरह से ये थोड़े दरदरे से पिस गए हैं। इन्हें पीसने के लिए आप मिक्सी को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते रहेंगे तो ये इस तरह से पिस जाएंगे। अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो जो मेवा हमने रोस्ट करके रखा हुआ था ना, इसे भी हमें मखानों के साथ मिला देना है। और अब हम ऐड करेंगे एक कटोरी नारियल का पाउडर, यानी कि नारियल का बुरादा। आप चाहें तो सूखे नारियल को भी कद्दूकस करके इसमें मिला सकते हैं। और साथ ही बीस से पच्चीस किशमिश ऐड करेंगे। और जो धनिया हमने रोस्ट करके कूट करके रखी हुई थी ना, उसे भी हम इसी में मिला देंगे। साथ ही इसमें एक चम्मच इलायची का पाउडर भी डालें। इन सभी चीज़ों को अब हमें अच्छे से मिला लेना है। mewapaag बनाते समय आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि आपको इस तरह से ही मेवा खड़ी खड़ी यूज़ करनी है, इसका पाउडर बना के mewapaag नहीं बनाएं।
तो मैंने यहाँ पर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके लिए हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है और इसमें डाला है मैंने आधा कप पानी और साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक कप चीनी। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और इसे अच्छे से उबलने देंगे। mewapaag बनाने के लिए जो मेवा का यूज़ हमने किया है वो लगभग तीन कप है, तो इसलिए मैंने इसमें एक कप चीनी ली है और आधा कप पानी। और आप जब भी घर पर mewapaag बनाएं तो इसी तरह मेज़र के साथ ही बनाएं। यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है। देखिए हमारी चाशनी बनकर तैयार ही होने वाली है। ये देखिए इस तरह से ये एक तार की चाशनी बनकर तैयार हो गई है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे हमारे कटे हुए मेवा। और ये जो सारे मसाले हमने तैयार करे हैं इन्हें चाशनी में थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें। थोड़ा-थोड़ा करके डालने से क्या होगा कि ये सारी चीज़ें चाशनी में अच्छे से मिक्स होती जाएंगी। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें, एकदम धीमा कर दें। हमें चाशनी में इन सारे मसालों को थोड़ी देर तक पकाना है। आप चाहें तो गैस की फ्लेम को बंद भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि इसकी बर्फ़ी नहीं जमेगी। आप इस तरह से भी इसे खा सकते हैं। दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए आप इस तरह से इसमें चाशनी जमना शुरू हो गई है। इसका मतलब ये बर्फ़ी जमने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इसे अब हम एक थाली या प्लेट में निकाल लेते हैं। अगर आपके पास बर्फ़ी वाली ट्रे है तो आप उसमें भी इसे सेट कर सकते हैं। और ये सारा मिक्सचर मैंने इस प्लेट में निकाल लिया है और इस तरह से इसे स्पैचुला की हेल्प से सेट कर लेंगे और इसे एक शेप दे देंगे। तो देखिए ये कितने अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हमें कट कर लेना है और इसे शेप दे देना है। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे बर्फ़ी के शेप में कट कर लीजिए, काजू के शेप में कट कर लीजिए। मैंने यहाँ इस तरह से कट कर लिया है और देखिए कितनी आसानी से निकल कर भी आ गई है, कोई दिक्कत नहीं हुई इसे निकालने में। इसे आप कभी भी बनाकर खाइए, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो आप इसे जन्माष्टमी पर बनाइए, कान्हा को भोग लगाइए, प्रसाद चढ़ाइए, या फिर जब भी आपका मन करे आप इस तरह से इसे बनाकर खा सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और ये बहुत हेल्दी भी होता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस आप तक पहुंचते रहें।